अब यह लो फ्रेंट्स वेलकम टो आर्बी शर्मा हाई डोपोनिक्स आप देख रहे हैं ब्रिंजाल यह बेंगन के दो प्लांट से आप देख रहे हैं अच्छी हैट लिए हुए हैं और इनके प्रूटिंग देख रहे हुए कितने बड़े बेंगन लगे हुए हैं एक बेंगन का वेट परीब 1.500 गराम गारस है इतना अच्छा प्रूटिंग दोना में फेंट्स से संभव हुए मेरे पास हाईड्रोपोनिक्स का न्यूटेंड था करेव सासो टेडियस का वो मेंने दिया है इसमें प्लस बर्मी कंपोस्ट दो दो मुठ्टी जैसे एक मुठ्टी का भी है एक एक मुठ्टी लेकिन प्लांट्स बड़े हैं और फ्रूटिंग अच्छा है इसलिए मेंने रहा सा दबल कर दिया इसको कि दो चीक मैंने इसमें दी है और फ्रेंट्स आपके पास माइक्र नुट्रेंट नहीं है हाई अच्छे प्रूटिंग के लिए वे सर्सोंगी खली मैंने इसमें बहुत पहले दी थी जब फ्लावरिंग था तब दीती मैंने इसके बाद नहीं दिया उसके बाद मैंने माइकरन रिटेंट ही दिया तो आप तु सर्सों की खली के सर्सों जारा मुसम ठंडा हो तब ही देना है क्योंकि सर्सों जार गर्म होती है तो जारा मुसम में दैं टैंपरिच्र रिश्चर निचे ओ तब ही दें वन्ना प्रांट से चल सकता है सरसवी खली को भिगो लें आप 10 गंडें तो सुच्छान कर उसका पानी अगर वह मिलागा डाल दें दोनों में और यह एक हप्ते के अंतराल में दें अब और इसका अलावा बरवीविविवय कंपोष्ट तो देना ही आपको वह भी आप डोपते में इस तरह से बारी-बारी से दें तो जो पुदे आपके मिट्ट्री के हैं उनमें इंची तरह से अच्छी पुटिंग आएगी जो आप देखेंगी यह वास्ताम में कितने अच उनमें इस तरह की फ्रूटिंग ले सकते हैं आप तो फ्रेंट से इसलिए मैंने आपको दिखाया कि आप किस तरह से अपने गमलों में मिट्टी वाले प्रांस में इस तरह के पूर्दे आप पा सकते हैं इस तरह के फ्रूटिंग आप पा सकते हैं देखें आप कितने अच्छ बेंगन है तो उमने छोड़ दी है यह आर्दस बेंगन तोड़ा है और यह इसमें कोई पेश्ट्राइज नहीं है दवाय को यूज नहीं है यह इस तरह से बड़े हुए हैं खाट से ही तो फ्रेंड्स आप इस तरह से यूज करें और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शे डाष्टक है तैंस for watching